Hello everyone, welcome to careerendeavour. So joint CSIR-UGC NET Dec 2023 जो एग्जामिनेशन अभी कंडक्ट हुआ था उसकी Answer Key जो है उसके लिए Challenge करने के लिए Window Open कर दिया है NTA द्वारा। ठीक है, उसकी पूरी डिटेल्स मैं आपको बता देता हूँ नोटिफिकेशन में, और प्रोसीजर बता देता हूँ कि किस तरीके से आप Challenge कर सकते हो और अपनी Answer Key को चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर हम इसमें देखें तो इन्होंने पहले सबसे पहले आपको वेबसाइट बता रखी है NTA की, जहाँ पे आप देख सकते हैं जाके, that is S T, uh, H T T P S C S I R net dot N T A dot A C dot in, इन्होंने वेबसाइट बता रखी है आपको। ठीक है, और यहाँ पे इन्होंने पूरी डिटेल्स दे रखी है। ठीक है, अगर हम इसका पेज खोले तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो इन्होंने पूरी डेट्स मेंशन कर रखी है कि 6 जनवरी 2024 से लेकर 8 जनवरी 2024 तक 11:50 पीएम तक आप Challenge कर सकते हो अपनी Answer Key में। और उसके रिगार्डिंग जो आप पेमेंट करना है आपको, तो वो 8 जनवरी 2024 लास्ट है पेमेंट करने के लिए। ठीक है, तो इस मतलब 2 दिन के लिए Window Open रहेगी Challenge करने के लिए, और प्लस 8 जनवरी तक उन्होंने मेंशन कर रखा है कि लास्ट डेट है, आप पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो इसकी पूरी डिटेल्स जो है इन्होंने नीचे भी मेंशन कर रखी है। ठीक है, जैसे हम यहाँ देख सकते हैं, सबसे पहले इन्होंने वेबसाइट बता रखी है आपको, वहां पे आप विजिट कर सकते हैं। फिर उसके बाद एप्लीकेशन नंबर, अपना डेट ऑफ बर्थ और सिक्योरिटी पिन डाल के आप लॉगिन कर सकते हैं, वो अभी मैं आपको शो भी कर दूंगा विंडो। ठीक है, फिर आपका जो क्वेश्चन पेपर है आप उसको व्यू कर सकते हैं, अपनी रिस्पॉन्स शीट को व्यू कर सकते हैं। ठीक है, और आपको Answer Key भी वहां पे अवेलेबल रहेगी। उस Answer Key में पूरा सिक्वेंशियली क्वेश्चन आईडी भी मेंशन है और उनके करेक्ट आंसर भी मेंशन है, तो आप अपने, अ, मार्क्स जो है वो यहाँ से चेक कर सकते हैं। प्लस उसके बाद अगर किसी क्वेश्चन में आपको डाउट है तो आप उसके Challenge भी डाल सकते हैं उसी पर्टिकुलर क्वेश्चन आईडी के कॉरस्पॉन्डिंग। ठीक है, तो यहाँ पे यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि आईडी के अगेंस्ट उसका करेक्ट ऑप्शन मेंशन है, वहां पे आपको मिलेगा। ठीक है, फिर वहां पे जो है ये देखो, if, if you wish to challenge the option you may use any one और more than option ID to the next four columns की अगर आपको, अ, चेक बॉक्स में चेक करना है, ठीक है, तो चेक बॉक्स पे क्लियर करके फिर आपको जो भी आपको Challenge करना है आप उस पर क्लिक कर सकते हैं। फिर यहाँ पे सेव your claims यहाँ पे लिखा हुआ है कि उसे सेव करके, ठीक है, उसके नीचे यहाँ पे आपको जब आप उसका अपना आंसर जो आप डालोगे Challenge करने के लिए, उसके रिलेटेड आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो है वो भी अपलोड करना पड़ेगा यहाँ पे, और फिर उसके रिगार्डिंग यहाँ पे फीस भी मेंशन कर रखी है, that is 200 rupees, और वो किसी भी मोड से आप पे कर सकते हैं, that is debit, credit card और नेट बैंकिंग के थ्रू। तो यहाँ पे पूरा प्रोसीजर बता रखा है इन्होंने। ठीक है, ये जो विंडो है डेट हम देख ही चुके हैं कब तक ओपन रहेगी, that is 6 जनवरी टू 8 जनवरी ये ओपन रहेगी, और 8 जनवरी लास्ट डेट है पेमेंट करने की। ठीक है, तो सबसे पहले अगर आप सी एस आर की net, that is C S R net, C S R net dot N T A dot A C dot in पे अगर आप लॉगिन करोगे तो ऐसी कुछ विंडो खुलेगी जिसमें यहाँ पे मेंशन कर रखा है Answer Key Challenge करके। तो जब आप इस पे क्लिक करोगे Answer Key Challenge के लिए तो फिर आपकी ये वाली विंडो खुलेगी जिसमें आपको application number, date of birth अपनी भरनी है, और यहाँ पे सिक्योरिटी पिन आप करके जब लॉगिन करेंगे अपने एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग तो आपकी रिस्पॉन्स शीट वहां पे वो शो करेगा, प्लस जो आपकी इनके द्वारा निकाली गई Answer Key है वो भी शो करेगा, तो उसमें आप क्लेम डाल सकते हैं और Challenge कर सकते हैं किसी क्वेश्चन को।
फीस, अ, मतलब फीस पेमेंट करके फिर उस क्वेश्चन को Challenge कर सकते हैं, ठीक है। तो ये Challenge Window 6 जनवरी टू 8 जनवरी आपकी ओपन रहेगी, ठीक है। तो फर्दर हमारे इनिशिएटिव्स के बारे में जानने के लिए आप हमें Instagram Page पर फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.